दूर अग्यान के हो अंधेरे तू हमें ग्यान की रोशनी दे हर बुराई से बचते रहे हम जितनी भी हो भली जिन्दगी दे बैर होना किसी का किसी से बदले की भावना मन में होना हम चले नेक रस्ते पे हमसे भूल कर भी कोई भूल होना इतनी सक्ती हमें देना दाता मन का विस्वास कम जोर होना हाँ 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 तो मेरा नाम मिटा देना लेकिन आपको जीने नहीं दूँगा सत्रे अप्रेल तक आपकी धरकन को इस तरीके से जगाऊंगा जैसे मानो कि मैं आपका दुश्मन हूँ उसी तरीके से करूँगा चैन से जीने नहीं दूँगा जी जितना मुझे कोशना कोश लो बेट पे आएगी ख्वाबों में आउंगा लेकिन जगा दूंगा और कहूंगा अंतिम पढ़ियास है जिन्दगी का उठो जगो जो तुम चाहते हो इस ब्रमांड में सब कुछ तुम को मिलेगा एक बार मा सरस्वती के पैर पक्रो पक्रो तो सही और जिस दिन तुम इस तरीके से पकर लिए कि सुझीत सर अब छोड़ना ही नहीं है कमाल उसी दिन से दिखना शुरू हो जाएगा जिन्दगी उसी दिन से बदलना शुरू हो जाएगे और सोच इतनी पोजेटिव होगी लगेगा कमाल की सिंदगी थी भाला हम पिछले 22 साल 24 साल 26 साल हमने क्या किया अपने आप पे सर्माएगा, सच्ची बता रहा हो, और ये मैं आपके साथ में कर गुजारूंगा, आप चाहे जितना मुझे कोसना चाहो, कोस लो, लेकिन आपको पास करना है, सुजीत सर के लिए नहीं, अपने देश के लिए और अपने माबाप के लिए, अपनी जुन्दगी को खुश क करना है, और वो सिर्फ आप करेंगे, लेकिन दुर्भाग से, सब में नजर उठाके, आपके तरब देखता हूँ, तो सर्म से मेरी आखे जुक जाती है, सच बता रहा हो, आत्मा से सर जुका के, कि आपके साथ में मजाग बनता है, और उसी मजाग में, आप मजा लुटते ह ये भी एक कमाल की बात है, कमाल की बात है, कोई आके एक किताब में 140 बता के जा रहा है, कोई तीन किताब में बता के जा रहा है, कोई चार किताब में बता के जा रहा है, कोई ये पढ़ों बता के जा रहा है, कोई वो पढ़ों बता के जा रहा है, लेकि कभी अपनी जिंद कि डोर जो है, सामने बाले को छोड़ दिया है, कि ले चलो जहाँ ले चलते हो, अगर जहन्नों में ले चलोगे, तो मैं जाने के लिए तयार हो, गिर जाओ, मर जाओ, भैल कर जाओ, लेकिन साथ तो मैं ही चलूँगा, तो मुभारक है इसे लोगों को, मैं भी दिल से आपको दुआ देता हूँ तथास तू लेकिन एक मिनट इस 21 सदी में सब के सब एकी सास उपर हो सोचो इस जमाने में हो क्या रागिम आप फैल करते हो या आपको फैल करवाया जाता है इस पे बिचार करना आज पूरी रात आपकी धरकन रुख जाएगी थोड़ा देर के लिए मालो जहाँ पे बैठे हो न सच्ची बताता हो लगेगा भूकम पा गई सिप लगे या तुमी हिल रहे हो और दुनिया से पूछोगे लगता है अर्थ क्यों कहा है था क्या जमाना आप पे हसेगा और वो दे इंडिया सेगा जब आप चार किताब पास किताब पढ़े रिजल्ट नहीं हुआ दुनिया फिर पुछेगा रिजल्ट क्यों नहीं हुआ सर फिर जुकेगी कब तक सर जुकाओगे और अपना ही सर क्यों जुकाओगे सामने बाले की सर क्यों जुकाते हो क्यों आपको कोई बेकू बनाता है क्योंकि इसका सीधा सा मतलब है हमारा दिल भी कितना पागल है ये प्यार तुम ही से करता है सामने बाले को हम सब कुछ दे चुके है और सामने बाला हमारे साथ गेम खेल रहा है और हम उस गेम में मौज ले रहे हैं तो फिर मुबारक हो मैं क्या कर सकता हूँ जी ओ जी भर के जिंदगी क्या पता कल ऐसे वक्त मिले न मिले आज माबाप के पैसे पे S कर लो क्या पता कल तुम माबाप बनो तु साइद S कर पाओ या ना कर पाओ तो भी खुद को बदलो दोनों में बदलना होगा और ये आपको करना होगा सही बात बताता हूं अब बात रही एक कोश्चन आपके पास दाखता हूं बड़ा छोटा सा है उसका सोलुसन आस की रात आखे बंद करके देना और वो कोश्चन है कैसे मिलेगे 120 जवाब दो दिमाग सुन सुबाख हामोश समझ में नहीं आ रहा है कोश्चन सुजी से पूछ दिये आज तक तो मुझे ये कोश्चन कीसी ने पूछा है नहीं खुद की जिन्दगे ना पूछा और आज आप पूछे हो कैसे मिलेगे 120 बताओ न आपसे पुछाओ नजर मिलाके कैसे मिलेगे 120 क्या बॉइफेंट गल्फेंट बनाके सोचो क्या नशा करके क्या सोचके बस चाहत है जिम बनने की इरादा बिल्कुछ जीरो या फिर सोसल मिडिया पे घंटों समय बिता देने के बाद या फिर इस खुपसूरत सी ठंट में सोके समय गुजार दो कैसे मिलेगी इसमें आप कहा पिखड़े हो बताओ कही ने कही तो तुम भी खड़े हो क्योंकि इन सब में अगर खड़े तुम नहीं हो तो तुम सिक अंदर हो आपका रिजल्ट आरा जी लिखबा लो हमसे अभी इस खुपसूरत सी रात में बता देता हूँ आपका रिजल्ट आरा हो और इसमें कहीं भी फसे है तो यकीन मानो रिजल्ट आपके हातों से भी सल रहा है बेहतर है जो बचा हुआ सतर दिन है इसमें अपने आपको कंट्रोल कर लो तो भी लिजल्ट आजाएगी अभी भी बचा हुआ समय है दिन दुनिया से कटो खुद के अंदर आओ और इस कोश्चन को इतना बार पूछो इतना बार पूछो इतना बार पूछो कि ये कोश्चन एक वीडियो की तरह आपके दिमाग में चलना सुरू हो जाए कि कैसे मिलेगी 120 क्योंकि 120 नहीं आएगा तो सलेक्शन नहीं होगा जिस तरीके से दरोगा में गेम खेला गया जिस तरीके से NTPC में खेला गया इन सारे बच्चे आपके साथ competition में compete करेंगे आपकी आउकाद क्या है बताओ आएगी result या फिर इस बार भी माबाप को उदासी ही हाथ लगेगी सोचना तो आप ही कोगा जी और ये चीज तो आपको सोचना होगा अभी भी वक्त है और honesty बात कर रहा हो दिल पे हाथ रखके यही काम करना होगा करेंटेप्यर पे काम करो ज्यादा ताम जाम मत करो बरना फस के मर जाओगे सामने बाला यूज कर लेगा उसे तो सब कुछ मिलेगा तुझे कुछ नहीं मिलेगा कर भी है दिल की बात है इसलिए अपना अस्तित्त बढ़ाओ दूसरे से सीखो अपने आपको बरबाद मत करो अपने आपको गुलामी के बंधन से बाहर निकालो क्योंकि तुम मानब हो और ये तुम कर सकते हो इसलिए करेंट अफेर सुबह जगना सुरू कर दो अब भी वक्त है हाथ जोड़के विंती कर दाओ हाथ जोड़के समझो मेरी बात सुबह जगने के पीछे भी बहुत बड़ा राज है फिर किसी वीडियो में इस राज को खोल दूँगा जो अपकी होस को उड़ा के रख देगा उठो चार बजे क्रेंट अफैर के साथ जिन्दगी शुरू होनी चाहिए मुबाइल के साथ नहीं और यह तुम कर सकते हो यह तुम में है ताकत अगर इस सत्तर दिन को अगर दिल से जिलिए तो यह सत्तर दिन आपकी जिन्दगी कभी नहीं भूल पाएगी और अगर इस सत्तर दिन को आपने सो के गुजार लिया तो जिन्दगी भर जिन्दगी से आहे भरते फिरोगे कोई मनाने वाला नहीं है कोई आपके दुख दर्द को देखने वाला नहीं है दूसरा इतियास इतियास के लिए कुछ नहीं सालक टेबल को खाली करो टेबल पे बस एक बुक रखो और वो है इसके पांडे सर की बुक जाओ जमाने को ढूड़ो कहां इसके सर की बुक है उसको लाओ और परिक्षा घटना चेकल का पुर्वा बलोकन दोलो एक साथ रखो और कसम खालो कि आधूनिक भारत 15 दिन में कम्प्लीट नहीं कर दिया तो परना बेकार है लग जाओ रात दिन और दिमाग को ये बता दो कि मैं जुन्दगी का अंतिम गेम खेलना हूँ अंतिम बार पर रहा हूँ इसके बाद मुझे जिन्दगी कभी मोका नि देगी चाहे कुछ भी हो जाए लगा दो जान जो कर सकते हो वो करो पूरी ताकत लगा दो लेकिन रिजल्ट इस बार किसी भी हाथ लवे हाथ से जाने मत दो और तीसी बात जीबी ग्यान जीबी ग्यान के लिए बड़े स्टुडेंट आते सुजी सर क्या करू लुसेंट का पर्लो एक सा जो आता है हरी वाली बुक नहीं गल्ती मत करना मत परो उसको अगर आपको जीबी ग्यान परना है तो परिछावानी SK ओजासर की बुक को उठाओ मज़ा जाएगा मज़ा जाएगा इतनी बहतरी तरीके से लिखी गई यह बुक को कि यकीन मानो दिल खुश हो जाएगा मात्र पंदरे दिन समय दो पंदरे दिन में उसको उठा के चाट जाओ और घटना चक रखो समान ग्यान को उससे सारा कोशन को चाट जाओ अगर आपको कॉंपीट करना है 2022 में मेंस लिखना है और 2022 के अंत में इंटर्व्यों को फेश करना है तो शुरुवात करो यही है शुरुवात यही है जहां पे 20 डालो पौधा निकलेगा वरनाच जिन्दगी आपकी है जैसे चला सकते हो और बिहार बिसेंस कोई हिमिनी भूक नहीं बस केभी सी नेनो उठाओ और केभी सी नेनो को एक एक पेज को इस तरीके से पढ़ो मानो दुबारा सुजीत सर इसको चूना ही नहीं है क्योंकि अभी तक ये किताब में लिखा हुआ है लेकि जिस दिन आप पर ना सुरू कीजिएगा आपके दिमाग में जाके चप जाए हाँ सुजीत सर आपने बोला चप जाए ये कैसे होगा लिखना सुरू करो जितना तेर पढ़ते होने उतना दिर लिखो एक बार कोसिस तो करो मुझे पता है कि लिखने में दर्द होता है मुझे पता है लिखने में हमारा confidence डाउन हो जाएगा क्योंकि हमारी पढ़ाई के speed घट जाएगी छोड़ो मैं ऐसे भी बढ़के क्या कर लिया दो साल चार साल पांच साल तो हो चुका है सफलता दूर दूर तक ने लगी है एक बार मेरे कहले पर चलो तो सही जितना पढ़ते हो उतना लिखो क्योंकि जब तक लिखोगे नहीं में सालग है लिखने का यहाँ भी लिखने का जो पढ़ रहे हूं, जो सीख रहे हूं, जो अंदर जा रहा है पेन से उसको लिख डालो इतिहास, क्योंकि वही इतिहास आपका बनेगा और आने वारे टाइम में आयोग के वेपसाइट टे आपका रोल नमर रहेगा और अगर नहीं लिखे आयोग अपने वेपसाइट पर आपका रोल नमर नहीं लिखेगा लिख बालो हमसे ओपन चैलेंज देते हैं नहीं होगा क्योंकि मैं बहुत ऐसे स्टुएंट को देखा हूं जो बहुत ग्यानी है लेकिन लिखना आज भी उनको इंट्रेस से बाहर है और यही वज़ा है कि आज भी वो बाहर घुम ले है सिस्टम के अंदर नहीं जा पाए है और मैं परिकरीब से देखा हूं ऐसे स्टुएंट को आपकी जिंदगी में यह नहीं आए इसलिए आज अभी इसी बग शे लिखेना शुरू कर दो जितना पढ़ो लिखो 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 तभी रिजल्ट आएगा बरना चार भुक और तीन भुक आपके 140 तो छोड़ दो हंडेर पुराने में आउकाद आपकी हाथ में लाकर रख देगा बाकी सोचना आप ही कोई जी आप दिल पे हाथ रखिए और मुझसे नजर मिलाए मुझे जिस रूप में जानना चाहते हैं जैसे आप मुझे लेना चाहते हैं मुझसे नजर मिलाकर कहिए आप पास करेंगे बताइए आप पास करेंगे आपको लगता भी है आप में उकाभिलियत है है जहां सारे छे लाख अशुलेट बैठेंगे सामने वाले कि गर्दन उखार रही होगी आपने है वो कबिल्यत साथ बच्चे में तो पहला स्थान आपका नहीं आ रहा है सारे छे लाख की गर्दन उखारना होगा आपके आपकाद हाथ में आ जाएगी ये कोशन सुनते ही आपका दिमाग सुन हो गया होगा आप पास करेंगे क्यों नहीं दिल से निकलती है आवास कि हास उजी सर रिजर्ट लाकर दिखाएंगे आयोग अगर 140 भी लाएगा नहीं तो मेरा 141 रहेगा सची बताता हूँ नहीं ताकत है आपमें क्यों नहीं ताकत है वो भी राज खोल देता हूँ क्योंकि आप रगरती नहीं है बस पढ़ते हैं अंदर डालते जा रहे डालते जा रहे डालते जा रहे और इतना डाल चुके हैं कि अब जो डाला गया डाटा है वो कूरा बन चुका है वो examination hall में confusion के साथ निकल रहा है वो data बनके निकल ही नही satisfaction दे रहा है जिस समय आप पढ़ रहे है satisfaction और examination hall में confusion create कर रहा है और मुझे selection चाहिए satisfaction नहीं चाहिए और उसके लिए आपको रगरना होगा रगरना सुरू कर दो 20 दिर के बाद मुझसे नजर मिला के कहोगे सुजीत सर्थ पक्का selection लेंगे जिसको जो उखार ना उखार के द अगर ना ले लिया तो अपना नाम बदनाम कर दूंगा यह तब कहोगे जब आप रगलोगे ऐसे आप में काबिलियत नहीं है कहने की भूल जाओ आपका मन आसान रास्ता ढूंडने लग गया है आज कल सोचल मीडिया इस तरहीं डेबलप हो गया आपके हाथ में यह नहीं है आप ऐसे कीजिए आप ऐसे कीजिए तो यह हो जाएगा वो कीजिए तो ऐसे हो जाएगा एक काम करते थोड़ा सा सुजीत सर का वीडियो देखत और देखते देखते जो है टिक टॉक में चलेगे कितनी चीनास्ती है क्या बोटी है कैसे पहंती है और उसमें इतना इंट्रेस्ट हो जाता है कि अभी पता ही नहीं चला था सुजीत सर अभी 10 मेट पहले तो ही किये थे दो घंटा साब जिंदगी से कहा गई दो घंटा आप आपके पास में लिम्टिट टाम दिया गया है और यहां Unlimited Game खेलना आपको आड इस लिम्टिट टाइम में आपके दो घंटा जिंदगी से गए आप वो लॉट के कभी निआने वाले है को कोसिश कर लो दूनिया में कुई नी बताएगा आपको और किसी की ऑवकाल भी नहीं कि दो घंटा आपको कर्ज में दे दे नहीं दे सकता है पैसा दे सकता है मदद कर सकता है वक्त कोई किसी को नहीं दे सकता है आपको यह चीज अगर पता है तो फिर आप गेम क्या खेल रहे हो आपके साथ में गेम कोड खेलता है हम आप जिन्दगी मुबाइल अगर यह सब गे उसकी सांस जूरी हुई है आपकी हर आशा की किरन वो अपनी आशाव समझती है एक है जो दिल से आपके लिए दुआ कर रही है और उसकी दुआ अगर पूरी नहीं हुई तो समझ लेना उस रब को भी वो नहीं छोड़ेगी और उसके पीछे जिमेदार सिर्फ तुम रहोगे क्योंकि तुम पटना पडियागराज मुखरजी नगर में समय बिता रहे हो और इसके बदले में आपके मा उस रब को बद्दुआ देंगे और वो रब आपको कभी नहीं छोड़ेगा वो काल बन के दोड़ेगा आपके उपर और काल सब को रुलाया है आपको भी रुलाएगा इसलिए काल का सता जोक के सम्मान करो समय को पकड़ो और जिन्दगी को जन्नत बना दो खो मेहनत करो इतनी मेहनत करो कि दिल से आवाज निकले मज़ा आगे जिन्दगी चीने में चलिए फिर किसी नेक्श वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए नमस्कार